जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है नितेश कुमार और आप देख रहे हैं YouTube channel SSC Arena. RRB NTPC के लिए चलाए गए रीजनिंग के इस कोर्स में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज जो हम चैप्टर करने वाले हैं उसका नाम है Coding Decoding. Coding Decoding का आज हम लगभग चौथा video करने वाले हैं। तो अगर आप लोगों को पहले के वीडियोस देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिस्ट प्लेलिस्ट के लिंक पे जाकर के आप सारे के सारे वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर Coding Decoding part-4। आज का जो लेक्चर है दोस्तों ये क्वाइट इम्प्रेसिव और इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के लेक्चर में मैं दो टाइप के क्वेश्चन कवर करूंगा कोडिंग एंड डिकोडिंग से, जो कि बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है और बच्चों को इसमें कभी कई बार कंफ्यूजन भी हो जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन इस तरीके से है, एक निश्चित कोड में मिस्ट्री ऑफ बेटर लाइफ को तिरपन सत्तानवे सेवेंटी नाइन ट्वेंटी वन के रूप में लिखा गया है। लाइफ इज ए मिस्ट्री को twenty four twenty seven twenty nine seventy nine fifty three के रूप में लिखा गया है और शी इज़ प्लेइंग बेटर को चौबीस इक्कीस बारह बाईस के रूप में लिखा गया है। तो उसी कोड में लाइफ को कैसे लिखा जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन को मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको दिक्कत ना हो आगे क्वेश्चंस में। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप पहला समीकरण देख रहे हैं मिस्ट्री ऑफ बेटर लाइफ, जिसमें कि चार शब्द लिखे गए हैं और उनको जिस कोड से अंकित किया गया है वो है तिरपन सत्तानवे सेवेंटी नाइन इक्कीस, ये भी चार है। जो दूसरी लाइन है उसमें भी चार शब्द आप देख रहे हैं और कोड भी चार है। तीसरे वाले लाइन में यानी तीसरे समीकरण में भी आप चार शब्द देखेंगे और उनके कोडों की संख्या भी चार है। कहने का मतलब ये है, पहले समीकरण में जो लिखा हुआ है mystery of better life, mystery का कोड कोई एक होगा, या तिरपन होगा या तो सत्तानवे होगा या उनासी होगा या इक्कीस होगा। उसी तरीके से ऑफ का कोड इन चारों में से कोई एक होगा, बेटर का कोड कोई एक होगा और लाइफ का कोई कोड एक होगा, पर कौन सा है ये हमें पता करना है। तो एग्जाम में आप इसे कैसे करेंगे, सबसे पहले तो देखेंगे कि किसका आंसर आपसे पूछा गया है। आपसे पूछा गया है कि उसी कोड में लाइफ को किस तरीके से लिखा जाता है।
अब आप ढूंढेंगे कि लाइफ कौन से समीकरण में है, तो मैं बोलूँगा पहले समीकरण में, फिर मैं बोलूँगा दूसरे समीकरण में, और तीसरे समीकरण में कहीं भी नहीं है। तो इसका अर्थ ये होता है दोस्तों कि लाइफ का जो आंसर होगा, जो कोड होगा, वो इन चारों में से और इन चारों में से ही कोई एक होगा, हमें ढूंढना है। तो दूसरे समीकरण और तीसरे समीकरण में कोई एक ऐसा कोड होगा जो मैच कर रहा होगा, कौन सा है चलिए ढूंढते हैं। देखिए 79 कर गया और 53 कर गया। इसके बाद अगर हम बात करें 97 नहीं कर रहा, 21 नहीं कर रहा, नहीं कर रहा ना मैच, तो इसका मतलब लाइफ का कोड या तो लाइफ का कोड या तो आपका 53 होगा या तो 79 होगा, क्योंकि दोनों में मैच कर रहा है 53 और 79। और अगर आपसे पूछा जाए कि कौन-कौन से दो शब्द मैच कर रहे हैं समीकरण एक और समीकरण दो में, तो आप देखेंगे life, life is a mystery, mystery. और अगर आपसे पूछा जाए शब्द नंबर में तो कोड में तिरपन, तिरपन, सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन, यानी कि मिस्ट्री का या तो तिरपन होगा या सेवेंटी नाइन होगा, और लाइफ का या तो सेवेंटी नाइन होगा या फिफ्टी थ्री होगा। तो ऑप्शन देखते हैं। अच्छा, इस ऑप्शन में ना तो आपका फिफ्टी थ्री दिया हुआ है, ना तो आपका सेवेंटी नाइन दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि लाइफ का कोड इन दोनों में से एक भी नहीं होगा। तो आपका आंसर हो जाएगा डाटा अपर्याप्त हैं। ओके, हमने समीकरण पहले और दूसरे में देखा कि लाइफ और मिस्ट्री मैच कर रहे हैं, तो उनके कोड में देखा तिरपन और सेवेंटी नाइन कोड मैच कर रहे हैं, मतलब लाइफ का आंसर या तो फिफ्टी थ्री होगा या सेवेंटी नाइन होगा। क्योंकि विकल्प में दोनों में से कोई नहीं है तो हम आंसर देंगे डाटा अपर्याप्त है। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। अब कोई बात नहीं, इस वाले क्वेश्चन में आपको आंसर मिल जाएगा और जैसा ही आंसर मिलता है तो आप समझ भी जाएंगे कि किस तरीके से करना है। देखिए, God is love, love is beautiful, तो आपसे पूछा गया है कि गॉड का अर्थ क्या होगा। गॉड इज लव तीन दो नाइन, यानी गॉड का तीन भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, नाइन भी हो सकता है। इसका भी तीन भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, नाइन भी हो सकता है। तीन शब्द और तीन नंबर। अब हमें नहीं पता कि कौन सा नंबर किसका है, यही हमें पता करना है। क्वेश्चन में पूछा गया है गॉड, तो क्या गॉड पहले और दूसरे वाले में मैच कर रहा है? नहीं। लव इज ब्यूटीफुल, इसमें गॉड कहीं भी नहीं है, यानी कि एक ऐसा नंबर होगा जो इसमें और इसमें मैच नहीं कर रहा होगा। तो देखिए थ्री ट्वेंटी नाइन, और नाइन टू सेवन। तो आप देखेंगे कि इसमें आपका जो मैच नहीं कर रहा है वो थ्री और सेवन है, ये दोनों मैच कर गया टू नाइन टू नाइन। और अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सा शब्द मैच कर रहा है तो आप बोलेंगे इज लव, इज लव. तो जो मैच नहीं कर रहा है वो है गॉड, और गॉड का ही पूछा है तो गॉड पहले वाले समीकरण में है तो गॉड का आंसर हो जाएगा तीन। ठीक है, अगर टू नाइन का पूछता टू या नाइन में से तो अभी तो हम नहीं बता पाते, लेकिन एक इक्वेशन अगर इससे पूछना होता तो एक समीकरण और दिया होता, फिर हम उसमें से ढूंढ लेते। ठीक है, तो आपको हमारा आंसर मिल गया तीन। अगर ब्यूटीफुल पूछेगा तो दूसरे समीकरण में मैच नहीं होने वाला सेवन आंसर हो जाता ब्यूटीफुल का, पर क्योंकि यहाँ पूछा गया है गॉड का तो आपका आंसर हो जाएगा थ्री। आसान क्वेश्चन है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो समझ में आ जाएगा। चलिए इस वाले में और अच्छे से क्लियर करते हैं। क्वेश्चन है हु आर यू को चार तीन दो से दिखाया गया है, दैट इज यू को चार आठ पाँच से दिखाया गया है, दे आर डेंजरस को दो नौ पाँच से दिखाया गया है। तो डेंजरस को किस प्रकार लिखा जाएगा? समीकरण भी तीन है, उनके कोड की संख्या भी तीन है। तो सबसे पहले देखेंगे डेंजर कौन से समीकरण में है, तो हमें मिलता है कि जो डेंजरस है वो तीसरे समीकरण में है। अब तीसरे में कोड क्या है? टू नाइन फाइव। तो डेंजर का आंसर या तो टू होगा या तो नाइन होगा या तो फाइव होगा, हमें नहीं पता, परंतु हमें ये पता है कि चार तो हो ही नहीं सकता। अब हमें ढूंढना है कि टू नाइन फाइव में से कौन सा सही है। तो हम देखेंगे पहले और दूसरे समीकरण में कौन-कौन से शब्द मिल रहे हैं। तो मैं देखता हूँ, या हम ऐसा कर लेते हैं कि तीसरे और पहले में मिला लेते हैं। पहले तीसरे और पहले समीकरण में कौन सा मिल रहा है, तो हम देखते हैं कि तीसरे और पहले में जो मैच कर रहा है वो है आर। यानी कि अब हम देखेंगे कि तीसरे कोड और दूसरे कोड में क्या मैच कर रहा है। तो टू, टू मैच कर रहा है हमारा। देखिए टू यहाँ भी है, टू और यहाँ भी है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि जो ये टू है ये आर का है, ये टू किसका है? आर का। अब हमारे पास बचा फाइव और नाइन। अब हम देखते हैं तीसरे और पहले में क्या मैच कर रहा है, या चलिए देख लेते हैं तीसरे और दूसरे में हमको दिख रहा है कि तीसरे में दे और दूसरे में दे मैच कर रहा है, यानी कि कोड में भी चार आठ पाँच दो नौ पाँच में पाँच मैच कर रहा है, तो यानी पाँच किसका हो गया? दे का। अब आप क्वेश्चन को कॉपी करके थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे देख करके, तो आपको पता चलेगा कि नाइन समीकरण तीसरे में है जो किसी और में नहीं है, यानी जो नाइन हो जाएगा ये डेंजर का हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपसे दे पूछता तो फाइव, अगर आपसे आर पूछता तो टू, और अगर आपसे फोर पूछता तो फोर है आपका पहले वाले में, वो हु, हु, अ, यू हो जाता, सॉरी वो यू हो जाता, ठीक है। तो इस तरीके से कोई भी शब्द का कोड अगर आपसे पूछता है तो आप तीनों इक्वेशन या जितने भी इक्वेशन दिए होंगे उनमें मैच करके काफ़ी आसानी से ढूंढ सकते हैं। अगर आपको समझ नहीं आया तो आप क्या करिए, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए या फिर video को एक बार थोड़ा प्रीवियस में जा करके देख लीजिए। नहीं समझ में आएगा तो मुझे बताइएगा, मैं कॉपी पेन या बोर्ड पर अगले video में आपको समझा दूंगा, ठीक है। एक बात और दोस्तों कि अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो मुझसे पूछ लीजिएगा, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं कुछ क्वेश्चंस दे दूंगा, आप उसे भी करिएगा। इसके अलावा अगर आपको अच्छा लगता है तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जितने ज़्यादा लाइक्स और व्यूज़ आएंगे मैं उतने ही अच्छे से और मन लगा के आपको पढ़ाऊँगा, ठीक है दोस्तों। ये क्वेश्चन मैं आप पे छोड़ता हूँ, क्योंकि देखिए ये क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिया है इस तरीके का। इस बार क्या है, पहले क्वेश्चंस में शब्द दिए होते थे, उनका कोड नंबर था, लेकिन इस बार आपको शब्द दिया है और कोड भी शब्द ही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, तरीका वही है जैसा आपने पहले किया था। यहाँ देखिए, यहाँ आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। लीव्स आर ग्रीन, तो आप देखेंगे कि कोड भी इनका सिंबल दिया हुआ है इस बार, पहले लेटर था फिर शब्द था, अब सिर्फ सिंबल दिया है। Green is God, dollar, star और परसेंटेज, दे आर प्लेइंग, ये वाला, फिर हैशटैग, फिर ये, ठीक है। तो अब हमको पूछा है लीव, यहाँ पे अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको, क्योंकि तीन समीकरण, पहला, दूसरा, तीसरा। अब आपसे पूछा है लीव्स, लीव्स किस में है, पहले वाले में, तो इसका आंसर या तो डॉलर होगा या ये वाला होगा या एंड होगा। अब हम देखेंगे कि क्या लीव्स पहले समीकरण में कोई शब्द है, ये देखिए ग्रीन, क्या ये किसी और में है, तो आप बोलेंगे सर बिल्कुल है। तो मैं पूछूंगा कि पहले और दूसरे में कुछ मैच कर रहा है, तो आप बोलेंगे बिल्कुल सर डॉलर मैच कर रहा है। तो अगर मैं आपसे पूछूंगा कि ग्रीन का मतलब बताइए, तो आप बोल देंगे सर डॉलर, क्योंकि वो मैच कर गया। अब हम देखेंगे जो दूसरा है हमारा आर, क्या वो कहीं और है, बिल्कुल तीसरे वाले में है। तो दूसरे और तीसरे में कोई मैच कर रहा है, तो आप बोलेंगे सर बिल्कुल ये स्क्वायर वाला मैच कर रहा है। तो इसका मतलब आर का हो गया स्क्वायर, ये वाला है ना, ये ऊपर वाला साइन, ये तो हो गया हमारा आर का, और ग्रीन हमारा किसका हो गया, डॉलर का। बचा क्या, आप देखिए यहाँ पे एंड बचा हुआ है सिर्फ, और एंड किसका हो गया, लीव्स का। लीव किसका कोड हो जाएगा, एंड का। तो इस तरीके से आप काफ़ी आसानी से ढूंढ सकते हैं। उम्मीद है इस बार आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला का अगला जो क्वेश्चन है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक विशिष्ट कोड में, अच्छा दोस्तों इस क्वेश्चन को मैं आपको बताऊंगा कैसे करते हैं और एग्जाम में कैसे अटेम्प्ट किया जाता है ताकि आपके समय की बचत हो, क्योंकि आप पूरा पढ़ के करेंगे तो आपका समय काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। तो चलिए आप ध्यान से देखिएगा इसे, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं एक बार आराम से।
एक विशिष्ट कोड में गुलाबी को हरा लिखा जाता है। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि असलियत में आप कभी भी गुलाबी को हरा नहीं लिख सकते, वो गलत है। पर क्योंकि क्वेश्चन का नाम, चैप्टर का नाम ही है कोड, आप जानते हैं जैसे कोई किसी को कोड वगैरह भेजते हैं, जासूस वगैरह, तो वो लिखा कुछ और होता है पर उसका मतलब कुछ और होता है। हो सकता है आलू लिखा हो, आलू का मतलब प्राइम मिनिस्टर हो, तो आपको उसी तरीके से लेके चलना है। गुलाबी को आप हरा बिल्कुल मत समझ लीजिएगा, काफ़ी बच्चे ऐसा करते हैं। फिर, फिर से पढ़ते हैं। एक विशिष्ट कोड भाषा में गुलाबी को हरा लिखा जाता है, हरे को पीला लिखा जाता है, पीले को लाल लिखा जाता है, लाल को सफ़ेद लिखा जाता है तथा सफ़ेद को नीला लिखा जाता है। तो इसी कोड भाषा में रक्त का रंग क्या है? ठीक है, जो यहाँ पे लिखा है उसी को सच मानना है आपको, अपनी तरफ से नहीं लगाना है। तो क्वेश्चन में पूछा है कि रक्त का रंग क्या होता है, तो दोस्तों रक्त का रंग होता है लाल। रक्त का रंग क्या होता है? लाल। तो ऑप्शन, ज़्यादातर ऑप्शन ए में ही आपको लाल मिलेगा और बच्चे लाल आंसर लगा देंगे, उनका क्वेश्चन गलत आंसर हो जाएगा। क्योंकि मैंने आपको बताया है अपना दिमाग नहीं लगाना है इसमें, जो यहाँ लिखा है उसको ही सही मानना है। रक्त का रंग होता है लाल, लेकिन वो आंसर नहीं होगा, आंसर वो होगा जो लाल को लिखा जाता है। तो हम ढूंढेंगे लाल को क्या लिखा गया है। लाल को लिखा गया है सफ़ेद। रक्त का रंग होता है लाल, लेकिन क्वेश्चन में बोला गया है कि लाल को सफ़ेद लिखना है, तो रक्त का रंग हो जाएगा सफ़ेद, ये हो जाएगा हमारा आंसर। अब मैं एक बार फिर से बताता हूँ बच्चे कहाँ कहाँ गलती करते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि रक्त का रंग क्या होता है, तो बच्चे या तो हो सकता है लाल लगा देंगे, फिर आप यहाँ क्वेश्चन में देखेंगे ये यहाँ ब्लू, जहाँ ब्लू लाइन को कि पीले को लाल लिखा जाता है, तो बच्चे पीला लगा देंगे कि भैया पीले को लाल लिख दिया, पर पीले को लाल नहीं पूछा है ना आपसे। भाई लाल रंग क्या पीले रंग का गुलाब होता है, आप उसको लाल रंग का गुलाब बोलोगे तो वो रहेगा तो पीला ही ना। तो उसी तरीके से यहाँ पर पूछा गया है कि रक्त का रंग क्या होता है, रक्त का रंग होता है लाल, लेकिन बोला क्या गया है, बोला गया है सफ़ेद। तो बच्चे यहाँ पे दो गलती करते हैं, एक तो वो लाल लगा देते हैं या फिर देखते हैं कि लाल किसको कहा गया है, पीले को, तो बच्चे पीला लगा के आ जाते हैं, जबकि आपको देखना है कि जो खून का रंग लाल होता है, लाल को क्या लिखा गया है, तो लाल को लिखा गया है सफ़ेद। तो आपका ये दोनों गलत हो जाएगा, आपका सही आंसर होगा सफ़ेद। अगर समझ में नहीं आया तो थोड़ा पेशेंस रखिए, फिर से video को देखिए पीछे जाके, अदरवाइज आप अगले क्वेश्चन पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। फिर से पढ़ते हैं क्वेश्चन को।
यदि नीले का मतलब है गुलाबी, गुलाबी का मतलब है हरा, हरे का मतलब है पीला, पीला का अर्थ है लाल, लाल का अर्थ है सफ़ेद, तो हल्दी का रंग कौन सा होगा? आपसे पूछा गया है कि हल्दी का रंग कौन सा होगा, तो हल्दी का रंग होता है पीला, लेकिन हमको ढूंढना है कि पीले को क्या बोला गया है। तो पीले पीले को बोला गया है लाल, पीले का मतलब लाल, तो आपका आंसर हो जाएगा लाल। हल्दी पीले रंग का होता है लेकिन पीले को बोला गया है लाल, तो इसका आंसर हो गया लाल। ठीक है, ये आंसर है। एक बार फिर से बता दूं बच्चे कहाँ गलती करते हैं। बच्चे पीले के पहले देख लेंगे हरा, या तो इसको लगा देंगे या या लगा देंगे पीला, जबकि दोनों ही गलत है। पीले को तो लाल कहा गया है ना, तो आपको लाल बताना है। यानी कि अगर कोई कोड भेजता है संदेश, गुप्त संदेश कि भाई मैंने पीले को मैंने पीले को लाल बोला है, फिर आपसे पूछा जाएगा हल्दी का कलर, तो आप बोलोगे लाल, क्योंकि कोड में लाल ही बोला गया है। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि एग्जाम में आपको ऐसे क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना होता है ताकि आपका समय बचे। पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन के लास्ट वाला पढ़ेंगे हिस्सा कि आसमान का रंग क्या होता है। आसमान का रंग क्या होता है, तो आसमान का रंग होता है नीला, लेकिन आपको नीला तो लगाना नहीं है। देखिए पहले ऑप्शंस में ही दिया है। आप देखेंगे नीले को क्या बोला गया है, नीला ढूंढना चालू, हवा को हरा, हरा को नीला, नीला को आसमान, नीला को क्या बोला गया है, आसमान। तो आसमान का रंग क्या होगा, आसमान। अच्छा सॉरी सॉरी, आसमान नीला होता है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे आसमान को आसमान रंग दिया गया है। अच्छा अच्छा, मैंने आसमान को नीला रंग समझ लिया, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में बोला गया है कि आसमान, तो आसमान का रंग आसमान ही है। तो फिर यहाँ पे पूछा गया है कि आसमान का रंग क्या होगा, तो हम आसमान ढूंढेंगे, आसमान को पीला कहा गया है, तो फिर आपका आंसर हो जाएगा पीला। ठीक है, आसमान नीला होता है इसीलिए मैंने समझ लिया था, नहीं आप उस हिसाब से नहीं चलेंगे। ठीक है, कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन है, इसमें और अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए, रेड को वाइट कहते हैं किसी कोड में, अगर यहाँ पे अगर लिखा है, ठीक है, अगर रेड को वाइट कहते हैं, वाइट को ब्लू कहते हैं, ब्लू को ग्रीन कहते हैं और ग्रीन को ब्लैक कहते हैं, तो खून का रंग क्या होता है? ठीक है, तो फिर खून का रंग क्या होता है, तो खून का रंग होता है लाल। तो हमको देखना है कि खून का रंग होता है लाल, लेकिन लाल को क्या कहते हैं कोड भाषा में, लाल को कोड भाषा में कहते हैं वाइट, तो आपका आंसर हो जाएगा वाइट। देखिए पहले ही ऑप्शन में रेड दिया हुआ था, तो ये नहीं लगाएंगे आप, ठीक है, गलत हो जाएगा आंसर। गलत हो गया तो 0.5 या 0.33 आपका नेगेटिव में जाएगा, उल्टा गलत। तो आपको सही से लगाना है काफ़ी अच्छे से। अच्छा, ये क्वेश्चन आपके लिए है, करके ज़रा मुझे आंसर दीजिए, ये कोड वाला है तो करके मुझे आंसर दीजिए, बताइए कि क्या आंसर होगा इसका, कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए अब मैं इस इसी क्वेश्चंस को एक बार बताता हूँ कि एग्जाम में कैसे अटेम्प्ट करना होता है, ठीक है।
एग्जाम में एक बार फिर से बताता हूँ कैसे अटेम्प्ट करते हैं। ये क्वेश्चन दिया है, आपको पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, सबसे पहले लास्ट का पढ़ना है। तब हल्दी का रंग कौन सा होगा, तब हल्दी का रंग कौन सा होगा, इसका जवाब देना है। हल्दी कैसा होता है, पीला। अब हम देखेंगे पीले को कहा क्या गया है, ढूंढेंगे। नीला का मतलब गुलाबी, गुलाबी का मतलब हरा, हरा का मतलब पीला, पीला का अर्थ लाल। पीले को क्या कहा गया है, लाल। तो हमारा आंसर हो जाएगा लाल। हल्दी का रंग कैसा हो जाएगा, लाल। बस एग्जाम में आपको ऐसे अटेम्प्ट करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप सारा ढूंढने चलेंगे, नहीं, एग्जाम में आपको सिंपल ऐसे ही अटेम्प्ट करना है। इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में। और दोस्तों ये मैंने ट्रिक बनाया हुआ है यहाँ पे पहले video में RRB NTPC में कि आप अल्फ़ाबेट को कैसे याद रख सकते हैं। अल्फ़ाबेट्स के पोजीशन, अल्फ़ाबेट्स में किसी का अपोजिट, जैसे पी का अपोजिट के होता है तो पी के, एल का अपोजिट ओ, वी का अपोजिट ई, लव। तो इस तरीके से मैंने उस video में काफ़ी अच्छे से ट्रिक के माध्यम से आपको अल्फ़ाबेट्स की पोजीशन सिखाई है। प्लीज़ आप उसे देखिए, आपको अच्छा लगेगा। और आज का video भी अच्छा लगता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों सपोर्ट करते रहिए अपना, और आज का video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।